दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी में एनसीईआरटी की पुस्तकों का महत्व सर्वविदित है। ये पुस्तकें सरल भाषा में सटीक व प्रामाणिक जानकारी प्रदान करती हैं। आज की वीडियो में प्रस्तुत है छठवीं कक्षा की इतिहास हमारे अतीत भाग एक का अध्याय छः, नए प्रश्न नए विचार। दोस्तों, इस अध्याय के अध्ययन से आप जान पाएंगे कि गौतम बुद्ध और उनके द्वारा प्रतिपादित बौद्ध धर्म के बारे में, उपनिषद क्या है, इसका अर्थ क्या होता है, भारतीय दर्शन की छह शाखाएं कौन सी थी, उनके प्रवर्तक कौन हैं, जैन धर्म और उनके चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी के बारे में, संघ और बिहार क्या होते हैं, इसके अलावा आश्रम व्यवस्था का क्या अर्थ है और इसका विभाजन किस प्रकार से किया गया था। तो आइए शुरू करते हैं छठवीं कक्षा का इतिहास हमारे अतीत भाग एक का अध्याय छः, नए प्रश्न नए विचार। दोस्तों, ये जो अध्याय है इसका प्रारंभ एक छोटी सी घटना से। अनघा एक बच्ची है जो कि सैर पर निकलती है। अनघा निकली सैर पर। अनघा आज पहली बार अपने विद्यालय की ओर से सैर पर जा रही थी। इसके लिए उसने देर रात पुणे से वाराणसी की ट्रेन पकड़ी। स्टेशन पर अनघा को छोड़ने आई उसकी मां ने अध्यापिका से कहा, बच्चों को बुद्ध के बारे में बताने के साथ-साथ उन्हें सारनाथ दिखाने भी ले जाइएगा। तो आइए देखते हैं बुद्ध की कहानी। दोस्तों, बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ थे, जिन्हें गौतम बुद्ध के नाम से जाना जाता है। बौद्ध धर्म जिसके संस्थापक गौतम बुद्ध थे, इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इनका जन्म लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था और यह वह समय था जब लोगों के जीवन में तेजी से परिवर्तन हो रहे थे। आपने पिछले अध्याय में महाजनपदों के बारे में पढ़ा है कि महाजनपदों के कुछ राजा इस समय बहुत शक्तिशाली हो गए थे और हजारों साल के बाद फिर से नए नगर उभर रहे थे। गांव के जीवन में भी बदलाव आ रहा था और बहुत से विचारक इन परिवर्तनों को समझने का प्रयास कर रहे थे। वे जीवन के सच्चे अर्थ को भी जानना चाह रहे थे। बुद्ध के बारे में थोड़ी सी जानकारी, तो बुद्ध जो थे वो क्षत्रिय थे और शाक्य नामक एक छोटे से गढ़ से संबंधित थे। गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पे हुआ था और इनके पिता का नाम शुद्धोधन था, जो शाक्यगढ़ के मुखिया थे। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था दोस्तों, और इनका विवाह सोलह वर्ष की अवस्था में यशोधरा के साथ हुआ था और इनके पुत्र का नाम राहुल था। ये गौतम बुद्ध के बारे में छोटी सी जानकारी थी। तो गौतम बुद्ध शाक्य नामक छोटे से गढ़ से संबंधित थे और युवावस्था में ज्ञान की खोज में उन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया। अनेक वर्षों तक भ्रमण करते रहे तथा अन्य विचारकों से मिलकर चर्चा करते रहे।
और उन्होंने ज्ञान प्राप्ति के लिए सबसे पहले वैशाली के आलार कलाम से सांख्य दर्शन की इन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी। ये आलार कलाम जो थे ये सिद्धार्थ के पहले गुरु थे और आलार कलाम के बाद सिद्धार्थ ने राजगृह के रुद्रक रामपुत्र से शिक्षा प्राप्त की थी, यानी दो गुरु उनके थे, आलार कलाम और रुद्रक रामपुत्र। दोस्तों, ज्ञान प्राप्ति के लिए उन्होंने स्वयं ही रास्ता ढूंढने का निश्चय किया। इसके लिए उन्होंने बोध गया बिहार में एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की और अंत में उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ और तब वो सिद्धार्थ से ज्ञान प्राप्ति के बाद बुद्ध कहलाए। इसके बाद वे बुद्ध के रूप में जाने गए और वहाँ से वाराणसी के निकट सारनाथ गए, जहाँ उन्होंने पहली बार उपदेश दिया था। तो वाराणसी में उनके दिए गए उपदेश को धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है दोस्तों। और बिना अन्न जल ग्रहण किए छः वर्ष की कठिन तपस्या के बाद 35 वर्ष की आयु में वैशाख पूर्णिमा की रात निरंजना यानी फल्गु नदी के किनारे पीपल के वृक्ष के नीचे सिद्धार्थ को ज्ञान प्राप्त हुआ था। दोस्तों, बुद्ध ने जो अपने उपदेश थे वो पैदल घूमते थे और लोगों को उपदेश देते थे। पहला उपदेश उन्होंने सारनाथ वाराणसी के निकट है वहाँ पे दिया था और उनकी मृत्यु कुशीनारा में हुई थी और मृत्यु से पहले का शेष जीवन उन्होंने पैदल ही एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा की और लोगों को शिक्षा देने में व्यतीत किया। बुद्ध ने लोगों को क्या शिक्षा दी? उन्होंने लोगों को ये शिक्षा दी कि जीवन कष्टों से भरा हुआ है और ऐसा हमारी इच्छा और लालसाओं जो हमारी पूरी नहीं हो सकती, यानी हमारा जो जीवन है कष्टों और दुखों से भरा हुआ है और हमारी इच्छा लालसा यानी लालच के कारण और ये हमेशा पूरी नहीं हो सकती हैं, उन्हीं के कारण होता है। कभी-कभी हम ये चाहते हैं कि वह प्राप्त कर लेने के बाद भी संतुष्ट नहीं होते और अधिक वस्तुओं को पाने की इच्छा करने लगते हैं। बुद्ध ने इस लालसा को तृष्णा कहा है और बुद्ध ने शिक्षा दी कि आत्मसंयम अपनाकर हम ऐसी लालसा से मुक्ति पा सकते हैं। तो दोस्तों, गौतम बुद्ध ने ये कहा कि विश्व दुखों से भरा हुआ है और इसका कारण जो है दुख का कारण है और दुख निरोध का जो उपाय भी होता है। तो उन्होंने कहा कि जो आ, हम जो अपनी लालसाएं हैं या तृष्णा है उसको आत्मसंयम अपनाकर हम ऐसी लालसा से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा उन्होंने लोगों को दयालु होने और मनुष्यों के साथ साथ जानवरों के जीवन का भी आदर करने की शिक्षा दी। वे मानते थे कि हमारे कर्मों का परिणाम चाहे अच्छे हों या बुरे, हमारे वर्तमान जीवन के साथ बाद के जीवन को भी प्रभावित करते हैं। आप एक चीज़ समझिए कि गौतम बुद्ध ने जीवों के प्रति दया भाव रखने की सलाह क्यों दी थी? क्योंकि इसके पूर्व जो उत्तर वैदिक काल था वहाँ पे देवताओं को बलि देने के लिए जानवरों को भी उसमें बलि दी जाती थी। इस कारण उन्होंने जानवरों के प्रति दया भाव रखने की बात कही थी।
ये देखिए, वेदों की रचना के लिए किस भाषा का प्रयोग हुआ था? तो वेदों की रचना संस्कृत भाषा में हुई है दोस्तों, जिसको कि वैदिक संस्कृत कहा जाता है। और पिछले अध्याय में आपने पढ़ा था कि जो आज हम संस्कृत पढ़ते हैं उससे थोड़ी वो संस्कृत अलग थी। दोस्तों, बुद्ध ने अपनी शिक्षा सामान्य लोगों की भाषा पाली भाषा में दी थी। बुद्ध ने अपनी जो शिक्षा थी वो सामान्य आम जन की बोलचाल की भाषा पाली में दिया था और ऐसा उन्होंने इसलिए किया था कि उनकी शिक्षाएं आम लोगों को आसानी से समझ में आ सके। तो यही कारण था कि उनके संदेश सामान्य लोगों को प्रभावित कर सके। ये देखिए, यहाँ पे जो एक चित्र बना हुआ है दोस्तों, ये है, ये सारनाथ में स्तूप है। सारनाथ स्तूप ये इमारत जानी जाती है और यहीं पे बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था। इसी घटना की स्मृति में यहाँ स्तूप का निर्माण किया गया है। आगे के अध्यायों में स्तूप के बारे में और अधिक जानेंगे। दोस्तों, बुद्ध ने कहा था कि लोग किसी शिक्षा को केवल इसलिए न स्वीकार करें कि यह उनका उपदेश है, बल्कि वे अपने विवेक से उसे जांचें परखें और सही लगे तभी उसको स्वीकार करें। ये देखिए, कीसा गौतमी की कहानी है दोस्तों। यह बुद्ध के विषय में एक प्रसिद्ध कहानी है और एक समय की बात है, कीसा गौतमी नाम की एक स्त्री का पुत्र मर गया। वह इस बात से इतनी दुखी हुई कि अपने बच्चे को गोद में लिए नगर की सड़कों पर घूम घूम कर लोगों से प्रार्थना करने लगी कि कोई उसके पुत्र को जीवित कर दे। एक भला व्यक्ति उसे बुद्ध के पास ले गया। बुद्ध ने कहा, मुझे एक मुट्ठी सरसों के बीज लाकर दो, मैं तुम्हारे पुत्र को जीवित कर दूंगा। कीसा गौतमी बहुत प्रसन्न हुई, पर जैसे ही वह बीज लाने के लिए जाने लगी तो बुद्ध ने रोका और कहा कि ये बीज एक ऐसे घर से मांग कर लाओ जहां किसी की मृत्यु ना हुई हो। किसा गौतमी एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे गई, लेकिन वह जहां भी गई उसने पाया कि हर घर में किसी न किसी के पिता, माता, बहन, भाई, पति, पत्नी, बच्चे, चाचा, चाची या दादी की मृत्यु हुई थी। तो इससे उसको ये जानकर ये जानकारी हुई कि मृत्यु शाश्वत है और सभी को इसका सामना करना पड़ेगा। दोस्तों, अब आइए देखते हैं बौद्ध धर्म के बाद उपनिषद के बारे में। तो जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे उसी समय थोड़ा सा पहले अन्य दूसरे चिंतक भी कठिन प्रश्नों का उत्तर ढूंढ रहे थे। ये कठिन प्रश्न जीवन और मृत्यु से संबंधित थे। अन्य लोग यज्ञों की उपयोगिता के बारे में जानने को उत्सुक थे और इनमें से अधिकांश चिंतकों का ये मानना था कि विश्व में कुछ तो ऐसा है जो कि अस्थायी है और जो मृत्यु के बाद भी बचा रहता है। उन्होंने इसका वर्णन आत्मा तथा ब्रह्म अथवा सार्वभौम आत्मा के रूप में किया है। वे मानते थे कि अंततः आत्मा और ब्रह्म एक ही है। कई विचारकों का संकलन उपनिषदों में हुआ है।
उपनिषदों में जो मुख्य विषय है वो जीवन मृत्यु के संबंध में अनेक तथ्य या अनेक विचार हैं कि जीवन क्या है और मृत्यु कैसे आती है, क्यों आती है, इन सभी प्रश्नों का उत्तर इन सब उपनिषदों में खोजे जाने का प्रयास किया गया है। ऐसे कई विचारों का संकलन उपनिषदों में हुआ है। उपनिषद उत्तर वैदिक ग्रंथों का हिस्सा थे और उपनिषद का सामान्य अर्थ होता है दोस्तों उप प्लस निषद, यानी गुरु के समीप बैठना। इन ग्रंथों में अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन किया गया है। प्रायः ये विचार सामान्य वार्तालाप के बारे में, वार्तालाप के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं, जिनसे कि प्रश्नों का उत्तर खोजने में आसानी होती है और सत्य तक पहुंचने की आसानी होती है। दोस्तों, इसी के साथ भारतीय दर्शन की छह पद्धतियाँ, छह पद्धतियाँ भी थीं, उनके बारे में जान लेते हैं। सदियों से भारत सत्य की बौद्धिक खोज का प्रतिनिधित्व दर्शन की छह शाखाओं ने किया। दर्शन की छह प्रमुख शाखाएं थीं। इनमें मुख्य रूप से वैशेषिक, न्याय, सांख्य, योग, पूर्व मीमांसा और वेदांत या उत्तर मीमांसा के नाम से जाने जाते हैं। और इन दर्शन, इन दर्शनों के प्रतिपादक कौन थे? तो देखिए, न्याय दर्शन के प्रतिपादक गौतम थे, सांख्य दर्शन कपिल मुनि, योग दर्शन के पतंजलि थे, पूर्व मीमांसा के जैमिनी, उत्तर मीमांसा के बादरायण और वैशेषिक के कणाद या उलूक थे। इसके अलावा एक दर्शन और भी था जिसे चार्वाक या भौतिकवादी दर्शन माना जाता था। तो दोस्तों, जो आज भी देश में बौद्धिक चर्चा को दिशा देते हैं, इस कारण से इन भारतीय दर्शन की इन शाखाओं का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। जर्मन मूल के ब्रिटिश भारतविद फ्रेडरिक मैक्स मूलर के अनुसार दर्शन की इन छह शाखाओं का विकास कई पीढ़ियों के दौरान व्यक्तिगत विचारकों के योगदान से हुआ है। यद्यपि ये एक दूसरे से भिन्न दिखते हैं, तथापि सत्य की इनकी समझ में आधारभूत तालमेल दिखता है। अब आइए देखते हैं एक बुद्धिमान भिखारी की कहानी। यह वार्तालाप छांदोग्य उपनिषद नामक एक उपनिषद की कहानी पर आधारित है। शौनक व अभिप्रताड़ित नामक दो ऋषि सार्वभौम आत्मा की उपासना करते थे। एक बार ज्यों ही वे भोजन करने के बैठे, एक भिखारी आया और भोजन मांगने लगा। शौनक ने कहा, हम तुम्हें कुछ नहीं दे सकते। भिखारी ने पूछा, विद्वज्जन आप किसकी उपासना करते हैं? अभिप्रतारिण ने उत्तर दिया, सार्वभौम आत्मा की। ओह, इसका मतलब आप यह जानते हैं कि सार्वभौम आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है। ऋषियों ने कहा, हाँ हाँ, हम यह जानते हैं। भिखारी ने फिर पूछा, अगर सार्वभौम आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है तो यह मेरे अंदर भी विद्यमान है, मैं कौन हूँ? इस पर विश्व, मैं इस विश्व का एक भाग ही तो हूँ। तुम सत्य बोलते हो युवा ब्राह्मण। हे, इसलिए हे ऋषियों, मुझे भोजन न देकर आप उस सार्वभौम आत्मा को भोजन देने से मना कर रहे हैं। और इस प्रकार जो भिखारी था उसने स्वयं को भोजन पाने के लिए उन ऋषियों को मना लिया।
इन चर्चाओं में जो उपनिषदों की चर्चाओं में भाग लेते थे उनमें अधिकांश पुरुष होते थे, पुरुष ब्राह्मण और राजा होते थे। इनमें स्त्रियों को बहुत कम स्थान था। कभी-कभी गार्गी जैसी विदुषी स्त्री या स्त्री विचारकों का भी उल्लेख मिलता है। विद्वता के लिए प्रसिद्ध गार्गी राज दरबारों में होने वाले वाद विवाद में भाग लेती थीं और निर्धन व्यक्ति इस तरह के वाद विवाद में बहुत कम ही हिस्सा लेते थे। इस तरह का एक प्रसिद्ध अपवाद सत्यकाम जाबाल का है। सत्यकाम जाबाल का नाम उनकी दासी माँ के नाम पे पड़ा। सत्यकाम के मन में सत्य जानने की तीव्र जिज्ञासा उत्पन्न हुई और गौतम नामक एक ब्राह्मण ने उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में स्वीकार किया तथा अपने समय के सर्वाधिक प्रसिद्ध विचारकों में से वह एक बन गए थे। उपनिषदों में कई विचारों के विकास हुआ। बाद में प्रसिद्ध विचारक शंकराचार्य के द्वारा उपनिषदों के कई विचारकों का विकास किया गया, जिसके बारे में आप अगली कक्षा में पढ़ेंगे। दोस्तों, पाणिनि के बारे में आइए जान लेते हैं। पाणिनि व्याकरण शास्त्र के प्रणेता माने जाते हैं और इस युग में कुछ अन्य विद्वान भी खोज कर रहे थे। उन्हीं प्रसिद्ध विद्वानों में से एक पाणिनि ने संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना की थी। उन्होंने स्वर और व्यंजनों का एक विशेष क्रम में रखकर उनके आधार पर सूत्रों की रचना की। ये सूत्र बीजगणितीय के सूत्रों से काफ़ी मिलते जुलते हैं और इनका प्रयोग कर उन्होंने संस्कृत भाषा के प्रयोगों के नियम लघु सूत्रों, लगभग तीन हजार लघु सूत्रों के रूप में उन्होंने संपूर्ण संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना की। अब बौद्ध धर्म और उपनिषदों के बाद आइए जैन धर्म के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, बौद्ध धर्म से पहले ही और बौद्ध धर्म से पहले जैन धर्म प्रचलन में आया था। इसी युग में अर्थात लगभग 2500 वर्ष पूर्व जैन धर्म के 24वें तथा अंतिम तीर्थंकर भगवान महावीर ने भी अपने विचारों का जो है वो प्रतिपादन किया था। जैन धर्म के संस्थापक और प्रथम तीर्थंकर ऋषभ देव थे। आपकी जानकारी के लिए बता दें, तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ थे और महावीर स्वामी, जिनको कि वर्धमान महावीर कहा जाता है, वो जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर हुए। इनका जन्म 540 ईसा पूर्व में कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। इनके पिता सिद्धार्थ गिरात्रिक कुल के सरदार थे और माता त्रिशला लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी। इसके अलावा इनके बचपन का नाम वर्धमान था और 30 वर्ष की उम्र में इन्होंने माता पिता की मृत्यु के पश्चात अपने गृह का त्याग किया और 12 वर्ष की कठिन तपस्या के बाद महावीर स्वामी को जृंभिक के समीप ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे तपस्या करते हुए संपूर्ण ज्ञान का बोध हुआ और ज्ञान प्राप्ति के बाद महावीर जिन अर्थात विजेता कहलाए और उन्हीं के नाम पे इस धर्म का नाम जैन धर्म पड़ा है। दोस्तों, 30 वर्ष की आयु में उन्होंने घर छोड़ दिया और जंगल में रहने लगे। 12 वर्ष की कठिन तपस्या के बाद उनको ज्ञान प्राप्त हुआ। उनकी शिक्षाएं सरल थीं। सत्य जानने की इच्छा रखने वाले प्रत्येक स्त्री पुरुष को उनका मानना था कि अपना घर छोड़ देना चाहिए। उन्होंने अहिंसा के नियमों का कड़ाई से पालन करना चाहिए ये कहा, अर्थात किसी भी जीव को न तो कष्ट देना चाहिए और न ही उसकी हत्या करनी चाहिए।
महावीर का कहना था कि सभी जीव जीना चाहते हैं, सभी के लिए जीवन प्रिय है और महावीर ने अपनी शिक्षा प्राकृत भाषा में दी जो बोलचाल की भाषा है और यही कारण है कि साधारण जन भी उनके और शिक्षाओं को जान सके और समझ सके। देश के अलग-अलग हिस्सों में प्राकृत के अलग-अलग रूप प्रचलित थे। प्रचलन के आधार पर उनके अलग-अलग नाम भी थे, जैसे मगध में बोली जाने वाली प्राकृत को अर्धमागधी प्राकृत कहा जाता था। जैन नाम से जाने गए महावीर के अनुयायियों को भोजन के लिए भिक्षा मांगकर सादा जीवन बिताना होता था और उन्हें पूरी तरह से ईमानदार होना पड़ता था और चोरी न करने की उन्हें सख्त हिदायत थी। उन्हें ब्रह्मचर्य का पालन करना होता था और पुरुषों को वस्त्रों सहित सब कुछ दान देना पड़ता था। तो कुल मिलाकर दोस्तों जैन धर्म की जो शिक्षाएं हैं उसमें सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण है और पांच महाव्रतों का पालन करना अनिवार्य था, जिसमें अहिंसा, सत्यवचन, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य था। जैन धर्म ईश्वर की मान्यता नहीं है बल्कि आत्मा की मान्यता है और जैन धर्म पुनर्जन्म और कर्मवाद में विश्वास करते थे। अगला है दोस्तों, अधिकांश व्यक्तियों के लिए ऐसे कड़े नियमों का पालन करना बहुत कठिन था। फिर भी हजारों व्यक्तियों ने इस नई जीवन शैली को जानने और सीखने के लिए अपने घरों को छोड़ दिया। कई अपने घरों पर ही रहे और भिक्षु भिक्षुणी बने लोगों को भोजन प्रदान कर उनकी सहायता करते रहे। मुख्यतः व्यापारियों ने जैन धर्म का समर्थन किया। किसानों के लिए इन नियमों का पालन करना बहुत कठिन था, क्योंकि फसल की रक्षा के लिए उन्हें कीड़े मकोड़ों को मारना पड़ता था। बाद की सदियों में सदियों में जैन धर्म उत्तर भारत के कई हिस्सों के साथ साथ गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटक में भी फैल गया। महावीर स्वामी और उनके अनुयायियों की शिक्षाएं कई शताब्दियों तक मौखिक रूप में रहीं और वर्तमान रूप में उपलब्ध जैन धर्म की जो शिक्षाएं हैं लगभग पंद्रह वर्ष पूर्व, पंद्रह सौ वर्ष पूर्व गुजरात में बल्लभी नामक स्थान पर लिखी गई थी। जैन, तो दोस्तों जैन धर्म या जैन शब्द जिन शब्द से निकला होता है, जिसका अर्थ होता है विजेता, और महावीर के लिए जिन शब्द का प्रयोग इसलिए हुआ क्योंकि उन्होंने अपने इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली थी, इंद्रियों और इच्छाओं पर। अब अब आइए देखते हैं संघ के बारे में। तो दोस्तों महावीर और बुद्ध दोनों का ही मानना था कि घर का त्याग करने पर ही सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो सकती थी, यानी गृहस्थ जीवन का त्याग या मोह माया का त्याग करके ही सच्चा ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। ऐसे लोगों के लिए उन्होंने संघ नामक संगठन बनाया जहां घर का त्याग करने वाले लोग एक साथ रह सकें। संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए नियम विनय पिटक नामक ग्रंथ में मिलते हैं। विनय पिटक से हमें ये पता चलता है कि संघ में पुरुषों और स्त्रियों के रहने की अलग-अलग व्यवस्था थी। सभी व्यक्ति संघ में प्रवेश ले सकते थे। हालांकि संघ में प्रवेश के लिए बच्चों को अपने गार्जियन यानी माता-पिता, दासों को अपने स्वामी, राजा के यहाँ काम करने वाले लोगों को राजा से और कर्जदारों को अपने देनदारों से अनुमति लेनी पड़ती थी और एक स्त्री को संघ में प्रवेश करने के लिए अपने पति से अनुमति लेनी पड़ती थी।
संघ में प्रवेश लेने वाले स्त्री पुरुष बहुत ही सादा जीवन व्यतीत करते थे। वे अपना अधिकांश समय ध्यान करने में बिताते थे और दिन के एक निश्चित समय में वे शहरों और गांवों में जाकर भिक्षा मांगते थे। यही कारण है कि उन्हें भिक्षु भिक्षुणी या साधु भिखारी के लिए प्राकृत शब्द भिक्षु भिक्षुणी, जिसे संस्कृत में कहा जाता था, उन्हें कहा गया। ये आम लोगों को शिक्षा देते थे और साथ ही एक दूसरे की सहायता भी करते थे। किसी तरह की आपसी लड़ाई का निपटारा करने के लिए वे प्रायः बैठकें भी किया करते थे। संघ में प्रवेश लेने वालों में ब्राह्मण, क्षत्रिय, व्यापारी, मजदूर, नाई, गणिकाय और दास शामिल थे। बहुत ही महत्वपूर्ण है, संघ में प्रवेश लेने वालों में ब्राह्मण, क्षत्रिय, व्यापारी, मजदूर, नाई, गणिकाय और दास शामिल थे। इनमें से कई लोगों ने बुद्ध की शिक्षाओं के विषय में लिखा तथा कुछ लोगों ने संघ में अपने जीवन के विषय में सुंदर कविताओं की रचना की है। दोस्तों, विहार किसे कहते हैं? तो विहार है जैन धर्म और बौद्ध भिक्षु पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान तक घूमते हुए उपदेश दिया करते थे। केवल वर्षा ऋतु में जब यात्रा करना कठिन हो जाता था तो वे एक स्थान पर रहकर निवास करते थे। ऐसे समय में वे अपने अनुयायियों द्वारा उद्यानों में बनवाए गए अस्थायी निवासों में निवासों में अथवा पहाड़ी क्षेत्रों के प्राकृतिक गुफाओं में रहते थे। जैसे जैसे समय बीतता गया, भिक्षु भिक्षुणियों ने स्वयं तथा उनके समर्थकों ने अधिक अस्थायी शरण स्थलों की आवश्यकता अनुभव किया। तब कई शरण स्थल बनाए गए जिन्हें विहार कहा गया। आरंभिक विहार लकड़ी के बनाए गए, बाद में इनके निर्माण में ईंटों का प्रयोग होने लगा और पश्चिमी भारत में विशेषकर कुछ विहार पहाड़ियों को खोदकर बनाए गए हैं। और यहाँ जो एक चित्र है, यहाँ पे आप पहाड़ी या शैल को, पहाड़ी को काटकर बनाई गई एक गुफा है। यह कार्ले कार्ले नामक स्थान पर जो वर्तमान महाराष्ट्र में स्थित है, एक गुफा है और भिक्षु भिक्षुणी इन शरण स्थलों में रहकर ध्यान किया करते थे। बौद्ध ग्रंथ से एक ज्ञात होता है कि जिस तरह महासागरों से मिलने वाले नदियों की अलग-अलग पहचान समाप्त हो जाती है, ठीक उसी तरह बुद्ध के अनुयायी जब भिक्षुओं की श्रेणी में प्रवेश करते हैं तो वे अपना वर्ग, श्रेणी, परिवार सब त्याग देते हैं। प्रायः किसी धनी व्यापारी, राजा अथवा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था और स्थानीय व्यक्ति भिक्षु भिक्षुणियों के लिए भोजन, वस्त्र और दवाइयाँ लेकर आते थे, जिनके बदले ये भिक्षु और भिक्षुणी लोगों को शिक्षा देते थे। आगे आने वाली शताब्दियों में बौद्ध धर्म उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों के साथ साथ बाहरी क्षेत्रों जैसे चीन, जापान, तिब्बत आदि में भी फैला। इसके बारे में हम आगे के अध्याय में पढ़ेंगे। अब आइए देखते हैं प्राचीन भारत की एक व्यवस्था, आश्रम व्यवस्था के बारे में। वर्ण व्यवस्था के आप बा-, बारे में जानते हैं। वर्ण व्यवस्था वैदिक समय में आई थी। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र चार वर्ण निर्धारित किए थे।
और जीवन को सही ढंग से संचालित करने के लिए वो जीवन के सभी भागों को एक समान रूप से बांटकर चार आश्रमों की व्यवस्था की गई थी। जिस समय जैन और बौद्ध धर्म लोकप्रिय हो रहे थे, लगभग उसी समय ब्राह्मणों ने आश्रम व्यवस्था का विकास किया और यहाँ आश्रम शब्द का तात्पर्य लोगों द्वारा रहने और ध्यान करने के लिए प्रयोग में लाए जाने वाले स्थान से नहीं, बल्कि जीवन के एक चरण से है। चार आश्रमों की व्यवस्था की गई थी, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। ब्रह्मचर्य के अंतर्गत ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य से ये अपेक्षा की जाती थी कि इस चरण के दौरान वे सादा जीवन बिताकर वेदों का अध्ययन करेंगे। गृहस्थ आश्रम के अंतर्गत उन्हें विवाह कर एक गृहस्थ के रूप में रहना होता था। वानप्रस्थ के अंतर्गत उन्हें जंगल में रहकर साधना करनी पड़ती थी और अंत में उन्हें सब कुछ त्याग कर सन्यासी बन जाना पड़ता था। और सौ वर्ष के जीवन काल को पच्चीस-पच्चीस वर्षों में ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास में बांटा गया था। आश्रम व्यवस्था ने लोगों को जीवन का कुछ हिस्सा ध्यान में लगाने पर बल दिया था और प्रायः स्त्रियों को वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी, उन्हें अपने पतियों द्वारा पालन किए जाने वाले आश्रमों का ही अनुसरण करना पड़ता था। अब देखिए चैप्टर के अंत में एक अन्यत्र जानकारी आपको दे दें। ईरान दोस्तों, ईरान आप एटलस में ढूंढ सकते हैं। जरथुस्त्र नामक एक ईरानी पैगंबर थे। पैगंबर या जिन्हें भगवान का दूत कहा जाता है, भगवान की शिक्षाओं या उनकी बातों का प्रचार प्रसार करने के लिए, तो जरथुस्त्र नामक एक ईरानी पैगंबर थे। उनकी शिक्षाओं का संकलन जेंद अवेस्ता नामक ग्रंथ में मिलता है। जेंद अवेस्ता की भाषा तथा इसमें वर्णित रीति रिवाज वेदों की भाषा और रीति रिवाजों से काफ़ी मिलते जुलते हैं। दोस्तों, जो प्राचीन ईरानी जो ग्रंथ है अवेस्ता एजेंद, इसकी साम्यता काफ़ी हद तक ऋग्वेद से की जाती है। जरथुस्त्र की मूल शिक्षा का सूत्र है सद्विचार, सद्वचन और सद्कार्य, यानी हे ईश्वर, बल, सत्य प्रधानता और सद्विचार प्रदान कीजिए जिसके जरिए हम शांति बना सकें। एक हजार से अधिक वर्षों तक जरथुस्त्रवाद ईरान का एक प्रमुख धर्म बना रहा। बाद में कुछ जरथुस्त्रवादी ईरान में आकर गुजरात और महाराष्ट्र के तटीय नगरों में बस गए। वे लोग ही आज के पारसियों के पूर्वज या वंशज कहे जाते हैं। तो दोस्तों, ये था आज का अध्याय जिसमें आपने देखा एनसीईआरटी इतिहास हमारे अतीत भाग एक का अध्याय छः, नए प्रश्न नए विचार। इसमें आपने शार्ट में बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बारे में जाना। इसके बारे में विस्तार से हम आगे के अध्यायों में और पढ़ेंगे। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।